बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari Food Secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत और बहुत लजीज Recipe लेके आया हूं जिसको आप बहुत ही कम खर्चे में तैयार कर सकती हैं और मिनटों का ये काम है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले हमारे पास है प्याज, जिसको आपने बारीक चॉप करना है, ठीक है। इस Recipe में बारीक प्याज जो है वो चाहिए। अगली चीज़ हमारे पास टमाटर, ठीक है। एक बड़े साइज़ का प्याज और एक टमाटर जो है वो काफ़ी होगा और ढेर सारी इसमें हरी मिर्ची हमें चाहिए। हरी मिर्च इस Recipe में बहुत मज़े की लगती है और इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा मोटा मोटा काटा है रूटीन से हटके, ठीक है। दो हरी मिर्चें थी। अब आपने क्या करना है, इसके अंदर हम ऐड करेंगे अंडे। तीन अदद हमें आज की Recipe के लिए अंडे चाहिए और ये Recipe तीन से चार लोगों के लिए है, ठीक है। तीन अंडे काफ़ी होंगे। अब आपने क्या करना है, इसको अच्छे से करना है मिक्स। जो भी रेसिपीज़ आपको इसी ईजी लगे करें, अच्छी लगे करें, या आपको लगे कि ये कुछ आपको हटके मिला है तो आप उसको शेयर ज़रूर किया करें अपने सभी दोस्तों के साथ, कज़न के साथ, ताकि उनको भी इसका पता चल सके। चलें जी, इसको मिक्स करके हम रख देंगे साइड पे और उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खूबसूरत सी कढ़ाई लेंगे और इसमें एक तिहाई कप हम लेंगे Cooking ऑयल का। जब अच्छे से गर्म होगा, फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने अभी कूटा था जिसको हम इसमें फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट लो फ्लेम पे, जब तक लहसुन की शानदार सी खुशबू आना शुरू नहीं होती, ठीक है। जलाना नहीं आपने लहसुन में। हमारे पास है आलू, तो तीन सौ ग्राम आलू है जिसको मैंने इस तरह से कतलियों की फॉर्म में बड़ी काट लिया था, ठीक है। आपने मोटे नहीं आलू रखने, बारीक रखने हैं और इसके अंदर पानी हमने बिल्कुल भी ऐड नहीं करना। इसी ऑयल के अंदर हम इसको फ्राई करेंगे अदरक लहसुन के पेस्ट में, जिससे बहुत ही नेक्स्ट लेवल का इसका फ्लेवर निकलेगा, ठीक है। पानी ऐड किया तो और चीज़ होगी, अगर ऑयल के अंदर ही हम यहाँ पे इसको फ्राई करेंगे तो टेस्ट बहुत ही यूनिक आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हल्का सा कलर आ चुका है और दूसरी बात ये कि ये पक भी चुके हैं, गल चुके हैं। अब यहाँ पे हमने इसमें कुछ मसाले ऐड करने हैं, तो नमक एक चम्मच काफ़ी होगा, one teaspoon. One teaspoon chilli flakes add करेंगे, ये egg की रेसिपीज़ में अच्छी लगती है। हल्दी हाफ टी स्पून डालेंगे, ज़ीरा पाउडर डालेंगे फ्लेवरिंग के लिए हाफ टी स्पून और एक चम्मच यानी कि वन टीस्पून खुश धनिया पाउडर। बस ये रेगुलर से मसाले जाएंगे। फिर आपने इसकी करनी है भुनाई। ये सभी मसाले भुनाई मांगते हैं तो हम इसको अच्छे से भून लेंगे ताकि शानदार सा फ्लेवर खुशबू आ जाए। उसके बाद जो अंडे मिक्स किए हैं वो हम ऐड करेंगे। अब आपको याद होगा मैंने कहा था कि जो प्याज है वो बारीक रखने हैं और टमाटर भी बारीक, इसलिए हमें इन वेजिटेबल्स की पकाई की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जितनी देर में अंडा डन होगा उतनी देर में जो प्याज है उसकी शानदार सी एक महक आपको आना शुरू हो जाएगी। उसके बाद आपने इसको बहुत ज़्यादा हिलाना नहीं है ताकि अंडे के थोड़े से जो साइज़ है, पीसेज हैं वो बन सकें, ठीक है। थोड़े से वो अच्छे लगते हैं अंडा अगर बड़े साइज़ को बिल्कुल मिक्स कर दे तो बिल्कुल बारीक हो जाता है अंडा। तो अपनी अपनी पसंद है, अगर आपको वैसे पसंद है आप वैसे कर लें। इस तरह से हम इसको हिलाएंगे। याद रखिएगा अंडे जब भी रेसिपीज़ में इस तरह से ऐड किए जाते हैं तो वो टाइम लेते हैं पकने में, कच्चा आपने नहीं उतारना होता वरना स्मेल आती है, ठीक है। तो इसको हम पूरा पकाएंगे यहाँ पे ताकि इसकी शानदार सी खुशबू आना शुरू हो जाए और यहीं पे आपने इसमें हरा धनिया भी ऐड कर देना है। इस तरह की जो रेसिपीज़ होती है जिसमें बहुत कम इंग्रेडिएंट्स होते हैं और आपकी चिकन के अंदर, किचन के अंदर चीज़ें बड़ी होती हैं, उसको आप ज़रूर ट्राई किया करें। अब यहाँ पे एक एक चीज़ आपको देखिए कितनी सेपरेट और कितनी फ्रेश लग रही है। ये हमने कोई सालन नहीं बनाया, हमने कोई बिल्कुल ब्लैक सा नहीं कर दिया। देखिए एक एक चीज़ कितनी शानदार कलर की नज़र आ रही है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बढ़ते दूसरे माता में। तो मेरे पास तो शानदार potato स्नैक्स, potato egg तैयार है। इसको आप सालन कह लें, स्नैक्स के तौर पे खा लें या इसको रोटी के साथ खाएं, बहुत ही शानदार चीज़ है। इसी तरह की वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल के सेक्शन में जाइए। दुआ में रखें, वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।